नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about OCCL के बारे में, ओरिएंटल कार्बन केमिकल लिमिटेड के बारे में, बिकॉज कंपनी की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है Cost of Acquisition को लेकर के। तो क्या है वो, उसको चेक करेंगे, प्लस Demerger रिलेटेड अपडेट जो आ रहा है उसको हम लोग चेक करेंगे, एंड प्लस कंपनी का रिजल्ट को भी चेक करेंगे फ्रेंड, रिजल्ट कैसा आया। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट OCCL। यहाँ पर देख सकते हैं आज इसका क्लोजिंग प्राइस है 284.80 का, 2.47 यहाँ पर गिरावट के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। यहाँ पर फ्रेंड कंपनी का रिजल्ट, क्वार्टरली रिजल्ट को चेक करेंगे तो उतना बढ़िया रिजल्ट नहीं था। देख सकते हैं जून 2023 यानी लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने अब ये जून 2024 का रिजल्ट है, अभी का रिजल्ट है, एंड ये आपका मार्च क्वार्टर का रिजल्ट है। सेल्स को चेक कीजिए तो देखिए 19.15 से सेल्स गिर करके 18.18 हो गया है। देखिए सेल्स में साल दर साल में गिरावट है, और क्वार्टरली बेसिस में 22.15 से सेल्स गिर करके हो गया 18.68। तो ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस दोनों में गिरावट देखने को मिल रही कंपनी का सेल्स में। अब नेट प्रॉफिट को डायरेक्टली चेक करेंगे फ्रेंड, तो नेट प्रॉफिट लास्ट ईयर था 17.30 का, देखिए गिर करके हो गया 88.12, तो अच्छा खासा गिरावट है नेट प्रॉफिट में भी। साल दर साल क्वार्टरली बेसिस में 15.20 से गिर करके हो गया 88.12। तो फ्रेंड रिजल्ट जो रहता है ना, निराशाजनक रिजल्ट था, सेल्स में भी गिरावट है एंड कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी गिरावट देखने को मिल रहा है और OCCL का। इस कारण से शेयर में भी आपको अच्छी खासी पिटाई गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट के पीछे दूसरा रीजन भी था जो मैंने आपको बहुत पहले बताया था, जुलाई फिफ्टीन का ये अपडेट था जहां पर HDFC म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक को डिक्रीज किया था। मेरे प्रीवियस वीडियो को चेक कीजिएगा, हम लोगों ने इसमें डिस्कस किया था कि यहाँ पर बिकवाली देखने को मिल रही है, गिरावट आ सकता है। तो यहाँ डिक्रीज के पीछे रीजन मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, 2.76% यहाँ पर उन्होंने अपना स्टेक को गिराया है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, ये अपडेट है Demerger रिलेटेड, उसको जरा चेक करेंगे। तो पहले Demerger को जान लेते हैं, यहाँ पर हुआ क्या है। तो फ्रेंड OCCL जो रहता है, पहले इसके अंदर में दो बिजनेस था, एक इन्वेस्टमेंट का बिजनेस था, दूसरा केमिकल बिजनेस था। केमिकल बिजनेस जो रहता है वो अलग हो गई, डिमर्ज हो गई, OCCL limited के नाम से जानी जाएगी। एंड दूसरा जो रहता है ओरिएंटल कार्बन केमिकल के नाम में, जिसे इन्वेस्टमेंट, जो कि इन्वेस्टमेंट बिजनेस कैरी ऑन करेगी। सो डिमर्ज कंपनी रहेगी ये, वो है जो अभी आप जो अभी ट्रेड कर रही है, that is demerge company, and resulting company का शेयर अभी आना बाकी है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, जहां पर देख सकते हैं कंपनी का स्वैप रेशियो क्या था। स्वैप रेशियो यानी शेयर्स कितने मिलेंगे, तो एक शेयर डिमर्ज कंपनी के बदले में पांच शेयर रिजल्टिंग कंपनी का आपको मिलेगा। तो अगर आपके पास एक शेयर, उसके बदले में पांच शेयर आपको मिलेगा। ओके, अब आगे चेक करते हैं फ्रेंड, यहाँ पर जो रहता है इंपॉर्टेंट डेट्स क्या था, इसका एक्स डेट जो था Demerger का वो फिक्स किया गया था फर्स्ट जुलाई 2024, इसका फिक्स किया गया था डेट। यहाँ पर last date to buy share क्या हुआ, तो फ्रेंड 28 जून 2024, 28 जून 2024 तक जो भी शेयर को खरीद करके डीमैट अकाउंट में रिकॉर्ड डेट तक रखे होंगे वो इस कॉर्पोरेट डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। प्राइस फ्रेंड, इस प्राइस को मत ध्यान दीजिएगा बिकॉज उस समय का प्राइस ये बताया जा रहा है। सो फ्रेंड, जो भी 28 जून के बाद इस शेयर को खरीदेंगे ओरिएंटल कार्बन का, उन्हें डिमर्ज शेयर नहीं मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, लिस्टिंग को लेकर के, लिस्टिंग ऑफ रिजल्टिंग कंपनी। तो मेरे फ्रेंड मैंने पहले ही बताया था कि पहला प्रोसेस है अलॉटमेंट को लेकर के एंड दूसरा जो रहता है लिस्टिंग है। लिस्टिंग का टाइम बहुत लंबा प्रोसेस होता है, it's a time taking process. जब डेट जो दिया है that is related to cost of acquisition, उसको हम लोग चेक करेंगे। लिस्टिंग देखिए बीएसई एंड एनएसई दोनों में होगा। अब फ्रेंड देखिए आज के दिन में कंपनी की तरफ से क्या अपडेट आया जरा उसको चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड देखिए बताया जा रहा है थर्टीन अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर यानी आज के दिन में अपडेट आ रहा है रिगार्डिंग कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को लेकर के। सो फ्रेंड सबसे पहला चीज कंपनी यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट अपडेट है अलॉटमेंट को लेकर के। कंपनी का देखिए कहना है कि टेंथ जुलाई 2024 को कंपनी ने अलॉट कर दिया है shares to the equity share of the company whose names were recorded in the recorded as on first July 2024। तो डेट को ध्यान दीजिएगा, जो भी शेयर को रिकॉर्डेड तक रखेंगे उन्हें शेयर्स मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, देखिए यहाँ पर अपडेट कंपनी की तरफ से आ रहा है क्या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को लेकर के। सो फ्रेंड यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू जो रहता है कंपनी ने यहाँ पर बताया कि अगर आपने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया है उसका 40.81% जो रहता है ओरिएंटल कार्बन एंड केमिकल में चला जाएगा, तो OCCL में चला जाएगा, 59.19% यहाँ पर चला जाएगा। ये ये अपडेट कंपनी की तरफ से आ रहा है। तो फ्रेंड अब आगे चेक कर लेते हैं इसका बाइंग प्राइस क्या होगा, आपका खरीद प्राइस क्या दिखाएगा आपके डीमैट अकाउंट में। सो फ्रेंड Demerger वाले दिन इसका प्राइस देखिए दिखा रहा था 199, यहाँ पर 75.43% का गिरावट था, जिसे एडजस्टेड प्राइस हम लोगों ने कहा था। अब यहाँ पे देखिए कैसा पूरा कैलकुलेशन होगा, जरा उसको हम लोग चेक कर लेंगे फ्रेंड। तो देखिए सबसे पहला चीज है कि आपने मान लीजिए आठ सौ नौ रुपये में इस शेयर को खरीदा था, हाईएस्ट प्राइस पे आपने खरीद लिया, एक क्वांटिटी आपने खरीदा, आपको इस शेयर को खरीदने में कितना पैसा लगा, आपको पैसा लगा आठ सौ नौ रुपये लगा। अब कंपनी का कहना है कि एक शेयर के बदले में कंपनी पांच शेयर, एक शेयर ओरिएंटल कार्बन के बदले में पांच शेयर आपको OCCL का मिलेगा। ये रेशियो कंपनी ने डिसाइड किया। अभी आठ सौ नौ रुपये जो रहता है फ्रेंड वो आपको टूट जाएगा, वो दो कंपनी में डिवाइड हो जाएगा। 40.81% जो रहता है पैसा आपका चला जाएगा ओरिएंटल कार्बन में, तो तीन सौ तीस रुपये आपका चला जाएगा यहाँ पर। एंड उसके बाद जो रिमेनिंग पैसे बचेंगे 59.19 पैसा अमाउंट जो रहेगा वो चला जाएगा 478 यहाँ चला जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपका इन्वेस्टमेंट का आठ सौ नौ रुपए का यहाँ पर बाइफर्केशन है, इसको जोड़ दीजिएगा तो आपको आठ सौ नौ रुपये यहाँ पर निकल कर आएगा। आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू ऐसा हो जाएगा। तो ये, ये मैंने एक शेयर के लिए निकाला है, आप जितना भी शेयर उसको मल्टीप्लाई करके अपना पूरा आप इन्वेस्टमेंट ब्रेकअप यहाँ पर देख सक-, चेक कर सकते हैं। अभी क्या है, कंपनी का कहना है कि यहाँ पर एक शेयर देखिए आपके पास ओरिएंटल कार्बन का है, पांच शेयर आपका OCCL का रहेगा। अब देखिए इसमें आप इसको, इसको 5 से अगर आप डिवाइड कीजिएगा तो आपका बाइंग प्राइस निकल कर आ जाएगा 95.762 का यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। तो पंचानवे छियानवे रुपए का आपका बाइंग प्राइस निकल कर आएगा। जिन्होंने भी एट हंड्रेड नाइन, आठ सौ नौ में खरीदा था उनका बाई प्राइस निकलेगा OCCL का 95, 96 के राउंड में। And oriental carbon and chemical का आपको प्राइस आपके डीमैट अकाउंट में दिखाएगा तीन सौ तीस, थ्री थर्टी का यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो देख रहे हैं कि जिन्होंने 809 में खरीदा था। एग्जाम्पल के तौर पे फ्रेंड अब दूसरा हम लोग चेक कर लेते हैं। देखिए मान लीजिए आपने इस शेयर को बहुत पहले खरीदा, मान लीजिए इसका प्राइस चल रहा था 300 का, आपने इसको एक शेयर खरीदा, 300 आपको इसको खरीदने में पैसा लगा।
कंपनी का रेशियो ने डिसाइड किया वन टू फाइव का। अभी है ये तीन सौ रुपए किस तरह से ब्रेकअप होगा, तो forty point eight one percent यहाँ चला जाएगा, fifty nine point one nine यहाँ चला जाएगा, तो तीन सौ में से एक सौ बाईस रुपए चले जाएंगे यहाँ पर एंड वन सेवेंटी सेवन रुपीज चला जाएगा यहाँ पर। अब इसको क्या है, आप इसको डिवाइड करके निकाल सकते हैं, पांच से डिवाइड कीजिए, आपका यहाँ पर देख सकते हैं बाई प्राइस जो रहेगा OCCL का पैंतीस रुपए दिखेगा। तो आठ सौ नौ के केस में नाइन्टी सिक्स था और जिन्होंने तीन सौ में खरीदा वो पैंतीस रुपए दिखाएगा। तो सबका बाई प्राइस जो रहता है ना, खरीद प्राइस अलग अलग रहेगा, बिकॉज आपने सस्ते में खरीदा था आपको सस्ता प्राइस दिखेगा, और ओरिएंटल कार्बन केमिकल का आपको यहाँ पर एक सौ बाईस का प्राइस दिखेगा। तो फ्रेंड इस तरीके से सबका बाई प्राइस जो रहेगा, जिन्होंने महंगा खरीदा ये बाई प्राइस अलग रहेगा, जिन्होंने सस्ता में खरीदा उनका बाई प्राइस अलग रहेगा। एंड फ्रेंड अब सब कुछ डिपेंड करेगा लिस्टिंग के ऊपर। अगर मान लीजिए यहाँ पर जिन्होंने आठ सौ नौ रुपये में खरीदा था, लिस्टिंग अगर नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन या फिर हंड्रेड रुपीज के ऊपर होगा तो प्रॉफिट में रहेंगे, उससे नीचे रहा तो लॉस में रहेंगे। एंड जिन्होंने सस्ते में खरीदा उनको तो ऑब्वियसली यहाँ पर प्रॉफिट ही नजर आएगा। तो सब कुछ डिपेंड करेगा लिस्टिंग के ऊपर, जो कि डिपेंड करेगा मार्केट के मूड माहौल के ऊपर, मार्केट का कंडीशन कैसा है। तो फ्रेंड ये था complete update regarding cost of acquisition. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.